सब्सक्राइब आवर चैनल फॉर डेली टेक्नोलोजी एंड स्मार्टफोन वीडियो जुश्कार दोस्तों में हूँ प्राचीत और आत्वर कस्वागत है यूट्यूब के फ्रेश एपिसोड में और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे ऑनर वीटेंड का जो नया अप् तो एक्शली में ने चेंज लग देख लिया है वो अनर बीटें का और उसमें कुछ मुझे नया तो मतलब पसंद नहीं आया है कैमेरा में एक फीचर एड कर दिया है और सिकूरूडी पैच अप्डेट कर दिया है बस इतना ही है और कुछ है नहीं और उसका अप्डेट अप्डेट करना और आपको कोई भी सुझा रहा है कि कमेंट सेक्शन में ज़रूर डाल दे रहा है तो दोस्तों यह मेरे पास अनर बीटें का फोन है और मैं उसको मैंने उसको अप्डेट कर दिया है नए अप्डेट पे मैं आपको दिखा देता हूँ लेस्यों गो तो सिस तो हम लोग एक बार चेंज लोग देख लेते हैं आप देख सकते हैं 1.18GB का जो नया अपडेट है और उसमें उनोंने बोला है कि प्रिलोड़ेट पार्टी मोड अपके तो आपको आपके अप्लिकेशन में तो आपको इदर पार्टी मोड मिल जाएगा और यह पार्टी मो लगेंगे और तभी आपको वो मुजिक है वो दोनों ओनर फोन में शेयर करके फिर बजा सके हो तो यह पार्टी मोड का फीचर उन्होंने एड कर दिया था लेकिन इंडिया में आते आते उसको पांच मेने लग गए अभी दूसरा एक जो फीचर उन्होंने एड किया है वो पे-टी-एम फीचर था और एक्छली यह वनप्रस में काफी टाइम से यह पे-टी-एम फीचर आप जा सकते हो सेटिंग्स में इदर आप टाइप करो पे-टी-एम तो फिर आपको क्विक पी ऑप्शन मिल जाएगा प्विक पीम आप अपना पासवर्ट डालके जा सकते हो और इदर Paytm Quick पे करके एक option आ जाएगा, आप अपने fingerprint ID को register कर सकते हो और जैसे ही आप screen lock करते हो और जब भी unlock करते हो तो directly Paytm application launch हो जाएगा फिर भी मैं करता हूँ हम लोग रोज रोज तो Paytm application से कुछ transaction नहीं करते तो ये feature मुझे personal इतना पसंद नहीं आया, feature है तो कमाल की बात है तेकिन अगर आप हर टाइम fingerprint scanner को Paytm में convert कर दोगे तो फिर उसमें कुछ, मतलब हर बार Paytm application launch हो जाएगा तो फिर हर बार तो आप कुछ transaction करने वाले हैं नहीं तो इसलिए में इसको disable ही रख देता हूँ फिलाल के लिए अब आगे और बात करते हैं अगले इसकी feature की तो उन्होंने camera feature में 3D creator feature डाल दी है ये just 3D जो हम Apple और Samsung में एकते हैं वैसे ही कुछ feature है इसके लिए आपको camera में जाना पड़ेगा और camera में जाने के बात इधर आपको ये 3D creator का option मिल जाएगा उसके लिए आपको इधर face लाना पड़ेगा इसके लिए मैं अगल से एक video बना दूँग आपको चली तो और फिर वो face अगर आप detect कर ले तो इधर सामने तो फिर फोन में वो face के अलग-अलग 3D creator हो जाएगा ये कुछ feature ही है इसके इस particular feature के वज़े से camera तो improve होने वाला है नहीं लेकिन उन्होंने एक extra feature इसमें add कर दिया है अभी इसके अलावा उन्होंने सिर्फ Google security patch को update कर दिया है जो कि May 2018 है तो बस यही actually change log है कुछ नए मतलब नए अगर कहें तो उन्होंने पेटी में और camera feature add कर दिया है लेकिन हम लोग तो expect कर रहे थे कि शायद वो लोग EIS all out करेंगे या फिर low light की जो उनकी camera quality है उसको थोड़ा बहुत improvement कर देंगे मतलब कुछ नए कुछ तो camera related update हम लोग expect कर रहे थे honor से क्योंकि अल्मोस्ट 6 महीन हो गया लेकिन अब भी लगता नहीं कि honor EIS इसको देने वाला है honor V10 phone के लिए और camera improvement की मतलब camera तो अच्छा है लेकिन अगर और भी improve करते तो काफी अच्छा रहता लेकिन मुझे भी नहीं लगता है कि अभी इसके बाद भी और कुछ update आएगा हम honor के लिए जो की camera से related रहेगा और मेरे खायल साथ भी तिन्चार मैने के बाद फिर वो एक और update भेजेंगे और उसके बाद फिर Android P का शायद update भेजेंगे क्योंकि honor के updates काफी लेट होते है तीन से चार मैने के बाद update आजाते है तो बस यही ता यही कुछ update है अपड़ेट तो काफी बड़ा है लेकिन उसके मुकाबले change log काफी छोटा है तो मैं तो actually यह particular update से इतना खुश नहीं हूँ जितना OnePlus के updates है मैं हमेशा खुश रहता हूँ क्योंकि OnePlus पे हमेशा कुछ ना कुछ बीटा वर्जेन में तो कुछ ना कुछ फीचर अड़ करते है वो लोग जैसे कि आपने देख लिया भी ओपन बीटा 9 लेटिस्ट आया है उसमें स्टैंडबार बैटरी मैनेजमेंट उन्होंने अड़ कर दिया काफी सारे फीचर वो लोग ओपन बीटा में अड़ कर दे रहते हैं लेकिन ओनर के फोन मुझे मतलब फीचर ऐसा अभी तक अज तक कभी देखा नहीं में लास्ट दो तीन अपडेट मुझे मिल गए लेकिन फीचर कहे उसके ऐसा कुछ अलग सा फीचर उन्होंने नहीं किया है अनर भी मतलब सैमसंग जैसा ही है कुछ फीचर आड़ करता है बस तीन चाहिमने के बाद कुछ से एक छोटा मोट आपडेट भेज देता है और फिर एक दो एप्लिकेशन उसमें एड़ कर देता है तो दोस्तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही था और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे लगे रहेगी तो मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन थैंक यू बेरी मच और सी यू सुन